नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे हाइपर एसिडिटी के बारे में। अगर आपको हाइपर एसिडिटी की समस्या है और साथ ही साथ आपको अपच की समस्या है, इंडाइजेशन की समस्या है, जिसके कारण आपके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है, एसिड बनता है और इसी के कारण आपको बहुत ज़्यादा जलन होती है आपके पेट में और आपका एसिड रिफ्लेक्शन होता है, आपका एसिड ऊपर की साइड आता है और आपको खट्टी खट्टी डकारें आती हैं और आपके पेट में जलन बनी रहती है, आपको बहुत ज़्यादा एसिड बनता है और इसी के कारण कभी कभी आपको सर में दर्द की समस्या भी हो जाती है। अगर आपको ये सभी समस्याएं हैं, आज मैं आपको इसी की होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा, जिसे आप लेने से हाइपर एसिडिटी, अपच और इंडाइजेशन की समस्या को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, साथ में बेल आइकन भी ऑन कर दें, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। हाइपर एसिडिटी एक गंभीर समस्या है जिसके कारण आपके पेट में बहुत ज़्यादा गैस एसिडिटी बनती है और इसे ही पित्त बनना भी कहते हैं। अगर आपको ये समस्या है तो ये बहुत ही आम समस्या है, बहुत ज़्यादा समस्या आज के टाइम में देखी जाती है। यह समस्या इतनी कॉमन हो गई है, इस समस्या का सामना बच्चे से लेकर बड़े हर कोई कर रहा है। जो हम भोजन खाते हैं इसे पचाने के लिए एसिड हमारे पेट में ही होता है और इसे पचाने के लिए एसिड बहुत ही ज़रूरी होता है। क्या होता है, जब भी हम कुछ ऐसी चीज़ खा लेते हैं, फास्ट फूड वगैरह या ऑयली चीज़ बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, तो हमारा पेट क्या करता है, हमारा स्टोमक क्या करता है, इसमें जो एसिड होता है उसका रिफ्लेक्शन होने लगता है, एसिड बहुत ज़्यादा बनने लगता है हमारे पेट में, स्टोमच में, और साथ साथ ये भोजन पचाने में सहायक होता है। तो इसका कारण ये होता है, जब भी हम कुछ भी ऐसी चीज़ खा लेते हैं तो हमारे पेट को ये सिम्टम मिल जाता है कि हमें बहुत ज़्यादा एसिड बनाना है, और ये बनाते बनाते बहुत ज़्यादा एसिड बनाने लगता है जो भोजन पचाने लगता है। और जब हम वो भोजन खाना छोड़ देते हैं, कुछ भी ऑयली फास्ट फूड, तब भी पेट उस चीज़ को बनाता रहता है, एसिड को रिफ्लेक्स करता रहता है, इसे ही हाइपर एसिडिटी कहते हैं। और हमारे पेट में एसिड की मात्रा ज़्यादा हो जाती है और इस एसिड की वजह से कभी-कभी हमें सिर में दर्द भी हो सकता है और हमें खट्टी डकारें और उल्टी भी हो सकती है, और साथ ही साथ आपका पेट फूल सकता है, आपको अपच की समस्या भी हो सकती है। अब मैं आपको इसके लक्षण के बारे में जानकारी दूंगा। अगर आपको बहुत ज़्यादा हाइपर एसिडिटी है, अपच की समस्या है, तो आपके पेट पर इसके क्या-क्या लक्षण महसूस दे सकते हैं या आपकी बॉडी पर इसके क्या-क्या लक्षण महसूस दे सकते हैं। इसका फर्स्ट और मेन लक्षण है आपको गैस एसिडिटी बनना। अगर आपको अपच की समस्या है, आपको इंडाइजेशन की समस्या है, आपका भोजन सही से नहीं पचता, जो आप भोजन खाते हैं उसमें सड़न पैदा हो जाती है और वो आपके पेट में ही सड़ने लगता है। सड़ने के कारण ही आपको गैस एसिडिटी, इंडाइजेशन की समस्या उत्पन्न हो जाती है। ये एक इसका मेन कारण है। और दूसरा कारण है दोस्तों इसका बहुत ज़्यादा तनाव लेना। अगर आप बहुत ज़्यादा तनाव लेते हैं, आप एंजाइटी महसूस करते हैं, इसके कारण भी आपको गैस एसिडिटी, इंडाइजेशन की समस्या हो सकती है। और साथ ही साथ खट्टी डकारें आना, आपके पेट में जलन होना और आपको कभी भूख नहीं लगना, कभी भूख ठीक से लगना और इसी के साथ साथ आपका पेट फूलना और आपके पेट में गैस बनना, ये इसके मेन मेन लक्षण है दोस्तों हाइपर एसिडिटी के। अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको अगर हाइपर एसिडिटी की समस्या है, अपच की समस्या है, तो आप इस कंडीशन में किस चीज़ों को अवॉइड करें और इन्हें खाने से बचें और इनका परहेज करें। मिर्च मसाले, अगर आप खाने की चीज़ों में बहुत ज़्यादा मिर्च मसालों का प्रयोग करते हैं तो इसका प्रयोग ना करें, इससे भी हाइपर एसिडिटी की समस्याएं हो सकती हैं। अगर आप अपने खाने में दालों का प्रयोग करते हैं जिसमें आपकी अरहर की दाल, आपकी उड़द की दाल, ये आपके पेट में हाइपर एसिडिटी का कारण बनती हैं, इन्हें आप लेने से अवॉइड करें अगर आपको ऐसी सभी समस्याएं हैं। आप ऑयली फास्ट फूड और तले भुने खाने से परहेज करें और साथ ही साथ आप बर्गर, चाउमीन, मोमोज जैसी चीज़ों को भी अवॉइड करें। इन्हें खाने से हाइपर एसिडिटी की समस्या आपको हो सकती है। जैसे खट्टे फल, संतरा, नींबू, कीवी, कच्चा आंवला, इन्हें खाने से आप परहेज करें दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों बैंगन, टमाटर और कच्चे प्याज को भी आप अवॉइड करें अगर आपको हाइपर एसिडिटी की और अपच की समस्या है। अगर आपको गैस एसिडिटी इंडाइजेशन की समस्या है, अपच की समस्या, अगर आपको बहुत ज़्यादा acid बनता है तो आपको वो कौन सी मेडिसिन लेनी है, अब मैं इसका नाम बता देता हूँ आपको, ये मैं दिखा भी देता हूँ दोस्तों। ये एक सिरप है, ये बहुत ही अच्छी कंपनी है, एस बी एल का सिरप है। इस सिरप का नाम है Nixocid syrup. Hyper acidity and indigestion की समस्या में ये काम करता है। अब इसके अंदर जो जो मेडिसिन डली हुई है मैं इसके बारे में बता देता हूँ कि ये हमारी बॉडी पर कैसे वर्क करती है दोस्तों। इसमें फर्स्ट और इफेक्टिव मेडिसिन डली हुई है, उसका नाम है नेट्रम फोस। नेट्रम फोस बहुत ही अच्छी मेडिसिन है दोस्तों हाइपर एसिडिटी के लिए और इंडाइजेशन के लिए। अगर आपके लीवर में प्रॉब्लम आ गई है और जिसके कारण आपको इंडाइजेशन गैस की समस्या है, आपको खट्टे खट्टे डकारें आती हैं, आपका पेट फूल जाता है, तो इसके लिए ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है दोस्तों। इसमें जो डली हुई है नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों इसमें कार्बोवेज। कार्बोवेज बहुत ही अच्छी मेडिसिन है गैस एसिडिटी इंडाइजेशन के लिए। अगर आपका पेट फूल जाता है, आपको गैस बहुत ज़्यादा बनती है, खाने के बाद बनती है और आप परेशान रहते हैं और आपके गले में भी जलन होती है और आपका पेट फूला रहता है गैस के कारण दोस्तों, और गैस आपको बहुत ज़्यादा परेशान करती है, तो इसके लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन डली हुई है इसमें कार्बोवेज। और इसमें नेक्स्ट मेडिसिन है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम अगर आपका डाइजेशन ख़राब रहता है, आपको लीवर संबंधी समस्या है, आपको पेट संबंधी समस्या है और जिसके कारण आपको इंडाइजेशन गैस एसिडिटी की समस्या लगातार बनी रहती है, बहुत ज़्यादा जलन होती है, बहुत ज़्यादा acid बनता है और आप शादी पार्टी में आपने बहुत ज़्यादा खा लिया जिसके कारण तुरंत आपका पेट खराब हो जाता है, आपको गैस एसिडिटी की समस्या बनी रहती है, उसके लिए भी बहुत अच्छी इफेक्टिव मेडिसिन है इसमें लाइकोपोडियम। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों इसमें रोबिनिया। रोबिनिया का बहुत ही अच्छा इफेक्टिव काम है जलन के लिए, एसिडिटी के लिए, गैस के लिए। अगर आपको ये सभी समस्या है और बहुत ज़्यादा आपको गैस एसिडिटी और जलन बनता है, बहुत ज़्यादा acid बनता है, जिसके कारण आपको खट्टी खट्टी डकारें आती हैं और आपके सर में दर्द भी हो जाता है दोस्तों, उल्टी आना, मितली आना, अगर आपको ये सभी समस्या हैं तो इसके लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन डली हुई है इसमें रोबिनिया। ये सभी मेडिसिन दोस्तों इस सिरप में डली हुई है, इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है हाइपर और इंडाइजेशन की समस्या में, गैस एसिडिटी की समस्या में। ये मैंने अपने पेशेंट को काफ़ी दी है, इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट आते हैं दोस्तों। अब मैं आपको how to use, इस सिरप को आपको कैसे यूज करना है इसके बारे में बताऊंगा दोस्तों। इस सिरप को आपको दोस्तों 10-10 एम एल सुबह दोपहर शाम पीना है, आपको आधा घंटा खाने से पहले पीना है और आपको ये आधे कप पानी में लेना है। आपको आधा कप पानी लेना है, उसमें आपको इसके 10 एम एल डाल लेने हैं और आपको ऐसे आधा घंटा पहले पीना है खाने से। ऐसे ही आप सुबह ऐसे ही शाम करें। और हाँ, अगर कभी-कभी आप कहीं से बाहर से बहुत ज़्यादा तला भुना खा के आ जाते हैं और आपको गैस एसिडिटी की समस्या हो जाती है, तब आप इसका इस्तेमाल खाना खाने के आधे घंटे बाद भी करते हैं। तरीका यही रहेगा दोस्तों। हाफ कप ऑफ वाटर पानी लेना है आपको, उसमें डाल के पी लेना है, तो आपकी बॉडी पर इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों। अगर आप छोटे बच्चे हैं, आपकी एज 5 साल से लेकर 10 साल के बीच में है, तो इसका आप इस्तेमाल सिर्फ 5 एम एल ही करें तो आपकी बॉडी पर बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो बनाता रहता हूँ। अगर आप मेरे से कोई भी क्वेश्चन करना चाहते हैं तो मेरी Instagram ID है dr akash saini zero seven. मेरी वीडियो देखने के लिए thank you so much.